तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप से डिस्कस करने वाला हूँ किया कि 10th की क्लास को पास करने के बाद जो B.S.C. Physics का जो कोर्स है वो आखिर कैसे किया जा सकता है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हो एजुकेशनल वर्डस्ट जेना तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप से डिस्कस करने वाला हूँ B.S.C. Physics कोर्स के बारे में जोनी इस वीडियो को शुरू करते हैं तो आप में जे करी स्टूरेंट्स का दोखते हैं डाउट होता है कि हाउ टू डू B.S.C. Physics कोर्स आफ्टर 10th क्लास यानि 10th की क्लास को पास करने के बाद जो B.S.C. Physics का जो कोर्स है वो आखिर कैसे किया जा सकता है तो मैं आपको उताना चाहता हूँ कि आपको 10th की क्लास को पास करने के बाद आप जो 11th हो जो 12th की क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी आपको 11th हो जो 12th की क्लास में जो आपको Physics का जो सब्जेक्ट है वो आपको कमपलसरी पढ़ना ही पड़ेगा तो जिन स्टूडेंट्स ने 11 तो जो 12 की कलासे वो PCM जहां PCB के सब्जेक्टों के साथ पास की है उनके लिए BSC Physics को करना का फियादा इजी हो जाता है अगर मैं आपसे BSC Physics कोर्स के बारे में आपसे में डिसकस करूँ तो BSC Physics का जो कोर्स है वो एक 30 साल का कोर्स होता है जिसमें खुल 6 स्मेस्टर होते हैं और एक स्मेस्टर की जो लेंद्ध होती है वो दो तो 6 मीनत की होती है जो कि आज के टाइम में कई सारे A.C. स्टूडेंट और अगर आपको किसी भी परकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे comment box में comment करके पूछ सकते हो नहीं तो आपको इस वीडियो के description में और भी कई सारे courses के बारे में videos मिल जाएंगी आप उन्हें वाँ जाकर भी देख सकते हो तो अन्त में दोस्तों अभी आपको जै वीडियो केसी लगी अगर आपको जै वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना धन्यवाद